हाय फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हम बनाना। हमने लिए चार से छः अदद आलू। आलू मैंने लिए हैं मीडियम टू स्मॉल साइज़, यानी छोटे हैं, बड़े आलू आप ले रहे हैं तो तीन आलू बहुत हैं इसके लिए। मैं इसको पील करूँगी और इसको चार हिस्सों में काट लूँगी। साथ साथ हम आलू छील रहे हैं तो पानी बॉईल करने के लिए रख देते हैं। आलू को छीलते हुए इस बात का ख्याल रखें कि जैसे हम यहाँ साइडों पे इसकी आई बनी होती है, इनको भी रिमूव करना ज़रूरी है, यानी हम इसको भी काट देंगे। ये मुश्किल से गलती हैं और फिर बाद में हम जब मैश इसको कर रहे होंगे तो वो मैश नहीं होंगी। आलू को छीलने के बाद फ़ौरन ही पानी में डाल दें। हमारे बनने जा रहे हैं ज़बरदस्त से mushroom style potato, ये Korean style भी कहलाते हैं। आप इसको एंजॉय करेंगे, वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिए। पानी बॉईल हो गया, इसमें मैं डाल रही हूँ आलू और साथ ही मैंने एक पिंच नमक का डाल दिया। अब इसको इतना बॉईल करेंगे कि ये सिर्फ टेंडर हो जाए, यानी गल जाए। आलू बॉईल हो रहे हैं और हम लहसुन को छीलते हैं। आलू उबल गए, हम इसको छलनी में डालते हैं ताकि इसका पानी निचड़ जाए और फिर हम इसको अच्छे से मैश करेंगे कि इसमें कोई लम्स ना रहे। आलू हमने मैश कर लिए और मेक श्योर करेंगे कि इसमें कोई लम्स तो नहीं है, कोई कहीं से मोटा तो नहीं रह गया। अब इसमें हम मिला रहे हैं एक कप कॉर्नफ्लावर का और इसको मैं छान कर इस्तेमाल कर रही हूँ। आलू को भी खुले हुए बर्तन में डालेंगे ताकि हमें डो बनाना आसान हो, आटा गूंदना। इसके ऊपर भी थोड़ा सा हम कॉर्नफ्लावर डाल देते हैं। ये थोड़े से जो लम्स रह गए हैं इसको चमचे की मदद से दबाएंगे और ये भी अच्छे से छलनी के उससे निकल जाएगा। हाथ की मदद से हम गूंद रहे हैं कॉर्नफ्लावर और आलू को मिला लेते हैं। हमने अभी तक इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं किया, ऐसे ही ट्राई कर रहे हैं कि इसको आटे को गूंद दिया जाए। अब मैं इसमें एक चमचा पानी का डाल रही हूँ ताकि ये फिनिश हो जाए। डो पे हम हल्का सा ब्रश ऑयल का लगा कर रख देंगे। पानी की बोतल लेकर हम पानी को तो फेंक देंगे और हम यूज़ करेंगे इसका टॉप पार्ट या फिर ये कवर पोर्शन भी यूज़ कर सकते हैं शेप बनाने के लिए। हाथों को हम ग्रीस करेंगे और एक चमचा जितना हम निकाल के डो अपने हाथ में शेप बनाएंगे। पहले हम इसको गोल शेप बनाएंगे।
फिर इसको हम थोड़ा सा दबाएंगे, चमचे से ही दबा लेते हैं। अब हम एम्प्टी बॉटल की मदद से हमने इसमें इम्पल्शन बनाना है, थोड़ी सी शेप बनानी है, तो उसको दबाकर और छोड़ देंगे। ऐसे ही हम सारे शेप बनाएंगे, बॉल बनाएंगे और फिर इम्पल्शन बनाकर छोड़ देंगे। जिस प्लेट में हम रख रहे हैं इसको भी हल्का सा ग्रीस कर लेते हैं। क्यों बन गए ना mushroom style. तो अब हम पानी को बॉईल करते हैं एक पतीली में और एक जगह हम पानी को, ठंडा पानी को रखते हैं। साथ साथ हम बनाना शुरू करते हैं Sauce और हमने लिया है दो चमचे Garlic के बारीक कटा हुआ और दो ही चम्मच हम ले रहे हैं धनिए के। हमने लिया one teaspoon chilli sauce, one tablespoon soya sauce, one teaspoon vinegar. इसमें मैं डाल रही हूँ, आप अपनी पसंद से डाल सकते हैं। हाफ टू वन टीस्पून मैंने नमक लिया है, एक चमचा मैंने Chili flakes का लिया है, वन टीस्पून मैंने लिया है मिर्चों का। इसको मिक्स कर लेते हैं। वन टेबल स्पून मैंने लिया है ससमे का, वन टीस्पून मैं इसमें मिला रही हूँ ऑलिव Oil. Mix करके रखते हैं। पानी Boil हो रहा है, इसमें मैं एक ड्रॉप Oil का डालती हूँ पहले और फिर मैं एक एक करके इसमें पानी में छोड़ देती हूँ। इसको हमें सिर्फ एक ही मिनट पकाना है, एक से दो मिनट तक। कुक होने की ये इसकी अलामत है कि ये सब फूल कर ऊपर आ जाएंगी सरफेस पे। हम डाल रहे हैं Sauce में एक बड़ा चमचा शहद का। अगर शहद नहीं है तो हम आइसिंग शुगर या रेगुलर शुगर को क्रश करके पीस कर भी डाल सकते हैं एक बड़ा चमचा। तो इसमें खट्टा मीठा और ज़बरदस्त स्वादिष्ट वाला हमारा बनने जा रहा है Korean style mushroom potato mushroom. दो मिनट हो गए, हमारे Potato mushroom ऊपर की तरफ आ गई। अब इसको निकाल कर ठंडे पानी में रखते हैं। ठंडे पानी में डालना भी ज़रूरी है कि इनका प्रोसेस, कुकिंग प्रोसेस जो है वो रुक जाए, अदरवाइज़ ये टूट जाती हैं। एक Pan में हमने लिया दो बड़े चमचे Oil के और जो हमने लहसुन काटा था वो डाला। अब इसको कुक करते हैं। हम बना रहे हैं ज़बरदस्ती Sauce. ठंडे पानी से निकाल कर हम वापस से इसको अलग बाउल में रख देते हैं। Garlic हल्का सा सोते हो गया, इसमें सारी Sauce मिला लेते हैं। बस इसको एक मिनट ही हम कुक करेंगे और इसमें धनिया भी शामिल कर लेंगे।
चूल्हे को बंद कर देते हैं। साथ ही मिला लेते हैं हम अपने mushroom style Potato. ज़बरदस्त से देखिए कितना अच्छा लग रहा है, स्वादिष्ट सा। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए, अच्छी लगी, बुरी लगी, कोई चेंजेस आप चाहते हैं इस तरह की रेसिपी में तो वो भी बताइएगा।